हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Tech Gyaan Hindi में। दोस्तों अगर आप भी एक फेसबुक के रेगुलर यूज़र हैं और आपको फेसबुक यूज़ करना पसंद है और आप काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करते हैं फेसबुक को यूज़ करना, फेसबुक के टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में आपको जानना अच्छा लगता है, तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है दोस्तों, क्योंकि आज हम इसमें बात करने वाले हैं फेसबुक के 5 ऐसे बढ़िया फीचर्स के बारे में जो कि 2020 में आपको बिल्कुल इस्तेमाल करने चाहिए, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। दोस्तों काफ़ी एडवांस फीचर है, आपको काफ़ी हेल्प करेंगे ये फेसबुक को यूज़ करने में और आपको फेसबुक यूज़ करने का एक अलग ही एक्सपीरियंस देंगे। तो बस दोस्तों इस वीडियो को पूरे एंड तक जरूर देखते रहिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करना, Instagram पे फॉलो करना चाहते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में दो है, जाके फॉलो कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आपका बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, आपका बिना टाइम वेस्ट के हम देखते हैं फेसबुक अपना पहला फीचर। तो आपको इसके लिए करना है कि आपको सिंपली फेसबुक ऐप में जाना है। तो आप फेसबुक ऐप का इस्तेमाल करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो दोस्तों सबसे पहला फीचर हमारा स्टोरी सेटिंग का। तो आप जानते होंगे दोस्तों, जब आपकी स्टोरी कोई भी डालते हैं तो कई बार लोग, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको अपनी स्टोरी किसी से हाइड करना चाहते हैं या सिर्फ कुछ पर्टिकुलर लोगों को ही अपनी स्टोरी दिखाना चाहते हैं, सबको नहीं दिखाना चाहते। तो उनके लिए दोस्तों काफ़ी अच्छा फीचर है ये। तो आपको सिंपली करना है कि अपनी प्रोफाइल पे आ जाना है, आपको ऐसे इंटरफेस दिख जाता है। तो आपका जो प्रोफाइल वाला आइकॉन दिख रहा है, आपको इस पर ऐसे क्लिक दबाए रखना है। तो आपके सामने यहाँ पे एक दो ऑप्शन खुल जाते हैं। तो इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है एडिट your story privacy. तो आपको इस पर क्लिक करना है। जब दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका स्टोरी आ जाता है, who can see your story करके। तो यहाँ पे आप चाहें तो पब्लिक पे क्लिक कर सकते हैं कि सबको दिखाई दे, या आप फ्रेंड्स पे कर सकते हैं कि आपकी जो फ्रेंड्स में वो सिर्फ दिखाई दे, या फिर दोस्तों आप चाहें तो आप अपना कस्टम भी बना सकते हैं कि आप अपना स्टोरी किस किन लोगों को दिखाना चाहते हैं। आपको सिंपली यहाँ पे टिक मार्क कर देना जिनको आप अपनी स्टोरी दिखाना चाहते हैं। या फिर दोस्तों एक और ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे आपको, आप अपनी स्टोरी अगर किसी से हाइड करना चाहते हैं तो भी आपको सिंपली यहाँ क्लिक करना है और जिससे आप हाइड करना चाहते हैं उसको यहाँ पे टिक कर देना है और उससे आपकी स्टोरी हाइड हो जाएगी। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा फीचर मुझे लगा, तो आप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप अपनी स्टोरी को हाइड करना चाहते हैं तो। दोस्तों हमारा सेकंड फीचर है फेसबुक प्रोफाइल लॉकिंग का। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा, आपको सेटिंग्स में जाना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी में आ जाना है, फिर सेटिंग्स में जाना है। जब आप सेटिंग्स में आ जाएंगे दोस्तों तो आपको सिंपली ऐसे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है प्रोफाइल लॉकिंग का। तो दोस्तों आपको बता दूं प्रोफाइल लॉकिंग होती क्या है। इससे दोस्तों जब आप ये करेंगे तो आपकी प्रोफाइल एक तरह से लॉक हो जाएगी, आपके फ्रेंड्स के अलावा आपकी प्रोफाइल कोई और नहीं देख पाएगा, मतलब उसको प्रोफाइल दिखेगी लेकिन आपकी पूरी डिटेल्स नहीं जान पाएगा। तो आप देख सकते हैं आपकी जो फोटोज़ वगैरह होंगे वो सिर्फ आपके फ्रेंड के साथ दिखेंगे, आपके फ्रेंड्स को दिखेगी, फुल साइज़ की आपको फ़ोटो जो है प्रोफाइल साइज़ में दिखेगी वो। और दोस्तों जो आप अपनी डिटेल्स देते हैं फेसबुक में, वो आपके सिर्फ 5 डिटेल के अलावा बाकी डिटेल्स आपके फ्रेंड्स को भी शो नहीं करेगा और आपकी प्रोफाइल का कोई स्क्रीनशॉट लेके भी शेयर नहीं कर सकता। तो आप इसे एक्टिवेट करने के लिए सिंपली करना क्या होगा, लॉक your profile पे क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी प्रोफाइल लॉक हो चुकी है। तो इस तरीके से जब आप दूसरे में देखेंगे दोस्तों यहाँ पे लिखा आ जाता है your profile is lock, तो यहाँ पे इस तरीके से आ जाता है। तो आप भी दोस्तों अपनी प्रोफाइल लॉक कर सकते हैं अगर आप अपनी फेसबुक अकाउंट की सिक्योरिटी अगर ज़्यादा रखना चाहते हो। तो उम्मीद है आपको ये फीचर पसंद आया होगा। और अभी तक दोस्तों आपने वीडियो लाइक नहीं करी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ अब इसका तीसरा फीचर। तो तीसरा फीचर है दोस्तों हमारा टाइमलाइन एंड टैगिंग का। दोस्तों जानते होंगे आप जब भी आप अपने फ्रेंड्स को ऐड करते हैं अपने फेसबुक में तो आप देखते होंगे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो आपको तरह तरह की फ़ोटोज़ टैग कर देते हैं या फिर आपकी टाइमलाइन में टैग कर देते हैं, आपकी टाइमलाइन में वो शो करता रहता है। और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो गलत फ़ोटो भी आपकी टाइमलाइन में दिखा देते हैं। और ऐसे में आप नहीं चाहते कि हमारे टाइमलाइन पे कोई और पोस्ट करे अपनी फ़ोटोज़ वगैरह और किसी और को दिखे वो। तो इसके लिए दोस्तों फेसबुक ने एक बहुत अच्छी सेटिंग्स दे रखी है। तो आपको सिंपली इसके लिए करना क्या पड़ेगा, यहीं पे आके आपको सेटिंग्स में चले जाना है। इसके बाद दोस्तों आप स्क्रॉल डाउन करेंगे यहाँ पे नीचे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाता है टाइमलाइन एंड टैगिंग का। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हैं who can post on your timeline, आपकी टाइमलाइन पे कौन पोस्ट कर सकता है। तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा। तो आप चाहें तो यहाँ पे ओनली मी भी सिलेक्ट करके रख सकते हैं। तो आपकी टाइमलाइन पे इसका मतलब होगा कि आपके अलावा और कोई पोस्ट नहीं कर पाएगा, तो सिर्फ आपकी फ़ोटो जो है वो आप अपनी टाइमलाइन पे दिखा सकते हैं। आप ये कर सकते हैं। और भी दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं who can see post you tag in on your timeline. तो यहाँ पे दोस्तों आप ये इसको भी चाहे तो कर सकते हैं हाइड सबसे। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपकी टाइमलाइन पे जो फ्रेंड्स आपको टैग करेंगे तो उन फोटोज़ को कौन देख सकता है। तो आप चाहे यहाँ पे अपने फ्रेंड्स को कर सकते हैं, कुछ स्पेसिफिक फ्रेंड्स को कर सकते हैं, या फिर आप किसी को नहीं दिखाना चाहते, सिर्फ खुद ही देखना चाहते हैं तो आप ओनली मी पे भी इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये दोस्तों काफ़ी अच्छा फीचर लगा मुझे फेसबुक का। तो अगर आप भी टाइमलाइन और टैगिंग से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो तो आप इस तरीके को इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों आप यहाँ पे एक ऑप्शन और आपको मिल जाते हैं, यहाँ पे रिव्यू के नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे review tags friend to add your post timeline before you appear tag. तो आप इस वाले को भी जाके दोस्तों आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। आपको इसे दोस्तों ऑन करने पे क्या होगा कि जब भी कोई आपके फेसबुक पे अगर कोई कुछ भी टाइमलाइन पे अगर आपके कुछ टैग करता है आपको, तो आपके सामने आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपके सामने इस तरीके से पूछेगा कि आप उसे अप्रूव करते हैं या नहीं, और जब आप उसे अप्रूव कर देंगे तभी वो चीज़ आपके टाइमलाइन पे दिखेगी जो आपका फ्रेंड आपको टैग करेगा। तो ये था दोस्तों हमारा तीसरा फीचर, तीसरा चौथा। तो उम्मीद आपको ये पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं अपने पांचवें फीचर के बारे में। तो हमारा दोस्तों पांचवा फीचर क्या है दोस्तों, काफ़ी अच्छा है, तो आपको ज़रूर पसंद आएगा अगर आपको भी फेसबुक चलाना पसंद है और फेसबुक यूज़ करते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं आप किसी की भी प्रोफाइल पे जा सकते हैं और जब आप दोस्तों अपनी प्रोफाइल पे किसी की कमेंट करते हैं तो आप देख सकते हैं आप सिंपली करते क्या है, यहाँ से कोई इमोजी सेंड कर देते हैं या फिर दोस्तों आप कुछ और कर देते हैं, कुछ टाइप कर देते हैं मैसेज। पर दोस्तों अगर मैं कहूँ कि आप अपनी फ़ोटो बना के फेसबुक में कमेंट कर सकते हैं तो कितना अच्छा होगा। तो इस फीचर के लिए दोस्तों आपको सिंपली करना क्या पड़ेगा, आपको कमेंट ऑप्शन में जाना है फ़ोटोज़ के। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे एक इमोजी वाला ऑप्शन बन के आ जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे ऐसे देख सकते हैं आप ये ऊपर ये काफ़ी सारे यहाँ पे इमोजीज आपको दिख जाते हैं, तो स्टिकर्स इमोजी सब दिखेंगे। इसमें आपको सर्च करना है दोस्तों, जो पीली ये पर्पल कलर का जो आदमी बना पड़ा है जिसके चेहरे पे एक अच्छी सी मुस्कान है, तो आपको इस वाले को ढूंढना है। और इसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे मेक your अवतार, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जब दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे आपको कैरेक्टर्स दिखाई देंगे। तो आप जैसा चाहें वैसा अपना प्रोफाइल बना सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे अगर आपको कोई कैरेक्टर बना के दिखाऊं जो कि शायद मेरे जैसा दिखे, तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे, ये फेस हमें अच्छा लगा। इसके बाद आप नेक्स्ट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। हेयर स्टाइल जो आप रखना चाहें आपको बहुत सारे मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कलर आप जो रखना चाहे वो कलर रख सकते हैं, बालों के भी कलर और भी जो आप चेंज करना चाहे वो कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देखते हैं फेस शेप का भी आपको मिल जाता है ऑप्शन जो आप रखना चाहें। यहाँ पे आपको बहुत सारे दोस्तों ऐसे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हैं आइज़ का, नोज़ का, सब ऑप्शन दोस्तों आपको मिल जाएगा। तो आपको जो लगे आप बढ़िया से अपना टाइम लेके अच्छे से अपना चाहे तो अवतार क्रिएट कर सकते हैं। और आपको अगर अपना चेहरा देखने में प्रॉब्लम हो रही है तो आपको सिंपली करना कि यहाँ पे देखिए डन के नीचे जो एक कैमरे का आइकॉन बना है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी यहीं पे एक छोटा सा मिरर टाइप में कैमरा ऑन हो जाएगा। आप वहाँ पे अपना फेस देख के भी इसे डिज़ाइन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे डन पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। जब आप डन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे ये देख सकते हैं आपको जो अवतार है वो फेसबुक रेडी कर रहा है। तो हम वेट करते हैं, यहाँ पे हमारा इसने रेडी कर दिया है, कुछ इस तरीके हमने बनाया भी टेम्प्रेरी, तो आप चाहें और अच्छा बना सकते हैं। इसके बाद आप डन भी करेंगे तो इसके बाद देख सकते हैं दोस्तों हमारा कुछ इस तरीके लगता है। तो आप चाहें तो यहाँ पे शेयर भी कर सकते हैं, या फिर आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे और भी अपने अवतार स्टिकर्स देख सकते हैं। जो भी आपके स्टिकर होंगे दोस्तों यहाँ पे सारे लोड जाएंगे। तो इस तरीके से आपके जो आप डिज़ाइन करेंगे फेस, इस तरीके से आपके सारे स्टिकर्स दिखेंगे। तो अब दोस्तों आपको सिंपली करना क्या पड़ेगा, जब भी आप फेसबुक के कमेंट वाले ऑप्शन में जाएंगे तो आप यहाँ स्टिकर्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे वो हमारा फेस बन के आ चुका है जो हमने अवतार बनाया था। तो आपको यहाँ पे ऐसे बहुत सारे मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे बिल्कुल जो आपको पसंद आए आप उस तरीके के यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं आसानी से। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे हैं, तो अगर मैं यहाँ पे कोई कमेंट अगर करना चाहूँ तो मैं इस वाले को कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे कमेंट इस तरीके से हो गया। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा और काफ़ी मज़ेदार भी है। तो अगर आप भी इसे यूज़ करना चाहते हैं तो बिल्कुल अपना अवतार बनाइएगा बढ़िया बढ़िया, और आप चाहें तो इसको बाद में एडिट भी कर सकते हैं।
यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है एडिट your अवतार, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जाना है, फिर सिंपली पेंसिल वाले पे क्लिक करना है और आपको कुछ कमी रह गई या कुछ आप फेरबदल करना चाहते हैं तो अभी आप आसानी से कर सकते हैं। तो बस दोस्तों यही थे कुछ फेसबुक के 5 बढ़िया फीचर्स। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कर देना।